अगर आप AU बैंक का कोई भी credit card यूज करते होंगे तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देख लीजिएगा। थ्री मेजर चेंजेस कर दिए गए हैं, यानी कि एक प्रकार का devaluation AU बैंक के Credit Cards का कर दिया गया है। दो ऐसे मर्चेंट कैटेगरी है जहां पे आपको एक्स्ट्रा चार्जेस पे करना पड़ेगा। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं तो आज के इस वीडियो में इसी AU बैंक के credit card के devaluation के बारे में बात करेंगे। ऐसा क्यों किया गया इसके बारे में भी आपको बताने वाला हूँ। हम पर या आपके ऊपर AU बैंक का अगर आप credit card यूज़र होंगे तो क्या असर पड़ेगा इसके बारे में भी आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो चैनल पर नए होंगे इसी तरह से credit card, फाइनेंस और बैंकिंग से रिलेटेड वीडियोस देखते होंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो अच्छा लगेगा एक लाइक करके भी जरूर जाइएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला यहाँ फ्यूल के कैटेगरी में जो भी आपका AU बैंक के credit card होगा फ्यूल के कैटेगरी में चार्जेस लगा दिया गया है। तो वन परसेंट का आपको जो है एक्स्ट्रा चार्जेस पे करना पड़ेगा। तो इसका भी एक कंडीशन रख दिया गया है, एक बार आप ध्यान से इसको सुन लीजिएगा। आपका जो भी कार्ड होगा AU बैंक का credit card, उस कार्ड पर टोटल लिमिट का आपको 50% यूज़ करेंगे। तो आपके पास टोटल कार्ड का जो भी लिमिट होगा, टोटल लिमिट का आपको 50% अगर आप यूज़ करेंगे फ्यूल पे, फ्यूल पर ट्रांजेक्शन करेंगे तो आपको जो है कोई भी चार्जेस आपको पे नहीं करना पड़ेगा। तो एक बिलिंग साइकिल में अगर आप टोटल लिमिट का 50% से ज़्यादा, तो टोटल जो क्रेडिट लिमिट है उसका जो है 50% से ज़्यादा आप सिर्फ फ्यूल पर स्पेंडिंग करेंगे तो जो भी एक्स्ट्रा अमाउंट होगा उस पर आपको वन परसेंट का एक्स्ट्रा चार्ज आपको देना पड़ जाएगा। एग्जाम्पल से इसको समझ लेते हैं। मान लेते हैं कि आपके जो कि AU बैंक के credit card होगा, टोटल जो लिमिट है पचास हज़ार रुपया का लिमिट है। तो यहाँ पे आप जो है जो भी पच्चीस हज़ार रुपया, पच्चीस हज़ार रुपया सिर्फ फ्यूल पे आप स्पेंडिंग करेंगे तो पच्चीस हज़ार पे कोई भी आपको वन परसेंट का चार्जेस नहीं लगने वाला। तो अब यहाँ मान लेते हैं कि आप जो है पचास हज़ार आपकी टोटल क्रेडिट लिमिट हो गई, आपने सिर्फ फ्यूल का ट्रांजेक्शन जो है यानी कि पेट्रोल पर ट्रांजेक्शन आपने किया है, तीस हज़ार रुपया खर्च कर दिया एक बिलिंग साइकिल में, तो ऐसे में आपको एक्स्ट्रा चार्जेस पे करना पड़ेगा। यानी कि आपको रुपीज़ फाइव थाउजेंड पर आपको वन परसेंट का चार्ज भी लग जाएगा। यानी कि यहाँ रुपीज़ फिफ्टी का आपको एक्स्ट्रा चार्जेस यहाँ लगने वाला है। हालांकि it is very rare कि आपको जो है टोटल जो भी आपका क्रेडिट लिमिट होगा आप जो है फिफ्टी परसेंट सिर्फ फ्यूल पर ट्रांजेक्शन करेंगे। हाँ, यहाँ पे रही बात की AU बैंक की लिमिट की बात किया जाए तो मान लेते हैं कि आपका जो भी AU बैंक का credit card यहाँ यूज़ करते होंगे उसकी लिमिट कम होगी, तो अगर और जो है फ्यूल पर आपका ज़्यादा स्पेंडिंग है तो ऐसे में हो सकता है आपको वन परसेंट का एक्स्ट्रा चार्ज लग जाए। तो अगर आपका लिमिट ही अच्छा खासा होगा तो फिफ्टी परसेंट तो आप फिर फ्यूल पर यूज़ करेंगे, ऐसा हो ही नहीं सकता, ये रेयर चांस है।
तो लिमिट भी जैसे कि जानते हैं AU small finance bank limit increase भी नहीं करती है। इस एयू बैंक के लिट credit card पर तो आपको वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर भी आपको देखने को नहीं मिलता है। जिस तरह से अदर बैंक के credit card पर आपको जो है वन परसेंट के फ्यूल सरचार्ज वेवर मिल जाता है। तो इस कार्ड के लिए आपको फ्यूल सरचार्ज वेवर चाहिए तो आपको इसके लिए जो है ये कस्टमाइजेबल वाला कार्ड है, तो इसके लिए आपको अलग से चार्जेस पे करना ही पड़ता है, तब जाके आपको इस कार्ड पर वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर मिलेगा। पेट्रोल पंप पर आप इस कार्ड से ट्रांजेक्शन करेंगे। अब हम जान लेते हैं कि दूसरे कैटेगरी जहाँ पे आपको एक्स्ट्रा चार्ज पे करना पड़ेगा वो कौन सा है। यहाँ पे आपको दूसरा जो यूटिलिटी पर यहाँ ट्रांजेक्शन करेंगे तो यहाँ पे एक्स्ट्रा चार्जेस लगा दिया गया है, यानी कि रुपीज़ फिफ्टी थाउजेंड से ऊपर का आप ट्रांजेक्शन करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा। फिफ्टी थाउजेंड तक आपको कोई भी चार्जेस पे नहीं करना पड़ेगा। इसको भी समझ लेते हैं, एग्जाम्पल से एक बार समझ लेते हैं। मान लेते हैं कि आपका जो भी credit card है यू बैंक का टोटल क्रेडिट लिमिट सिक्सटी थाउजेंड है, तो आप मान लेते हैं कि एक बिलिंग साइकिल हमने यहाँ खर्च कर देते हैं फिफ्टी फाइव थाउजेंड हमने सिर्फ जो है यूटिलिटी बिल पेमेंट्स पर जो है एक बिलिंग साइकिल में हमने ट्रांजेक्शन कर लिया, यूटिलिटी बिल पेमेंट्स पर हमने खर्च कर लिया अपने एयू बैंक के credit card से। तो रुपीज़ फाइव थाउजेंड पर हमें जो है वन परसेंट का एक्स्ट्रा चार्ज लग जाएगा, यानी कि रुपीज़ फिफ्टी का हमें जो है एक्स्ट्रा चार्ज यहाँ लगने वाला है। तो इस प्रकार का जो रिस्ट्रिक्शन है बिजनेस ट्रांजेक्शन को रोकने के लिए, कम करने के लिए इस तरह का जो है चार्जेस लगा दिया गया है एयू बैंक की ओर से। तो यूटिलिटी पर फिफ्टी थाउजेंड तक फ्री है, तो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट है, इससे ज़्यादा पे करें तो आपको वन परसेंट का चार्ज लग रहा है। तो ये सारी जितने भी जो नया डिवोल्यूशन है या नया चार्जेस है फिफ्टीन अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी फोर से एप्लीकेबल हो जाएगा। तो यहाँ पे जो भी बिजनेस credit card है या कॉरपोरेट credit card है तो उस पर ये नियम लागू नहीं होगा। इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन करेंगे ये भी जो है नियम लागू नहीं होगा। बाकी यानी कि जो है इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन करेंगे और कॉरपोरेट और बिजनेस कार्ड में आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगने वाला है। बाकी तीसरा जो चेंजेस कर दिया गया है वो है एपीआर, यानी कि एनुअलाइज्ड परसेंटेज रेट। तो यहाँ पे यानी कि एक प्रकार का ये इंटरेस्ट रेट होता है credit card पर। तो यहाँ पे जो एपीआर है, एनुअलाइज्ड परसेंटेज रेट है, वो 45% पर एनम का रखा गया है। बाकी जो है एक ही कार्ड को छोड़कर बाकी जितने भी एयू बैंक का credit card होगा तो उस पर आपको 45% पर एनम का एपीआर लगने वाला है एयू बैंक के सारे क्रेडिट कार्ड्स में। तो हम जैसे लोगों को तो वैसे भी कोई फ़र्क एपीआर का तो वैसे भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। टाइमली हम जो है ड्यू डेट के दिन हम पेमेंट कर देते हैं, फुल पेमेंट कर देते हैं, तो इस तरह का कोई हमें इस पर इसका असर पड़ने वाला नहीं है।
बाकी जो जो है फ्यूल में ज़्यादा स्पेंडिंग करते हैं, यूटिलिटी में ज़्यादा स्पेंडिंग करते हैं, तो उनको तो डेफिनेटली यहाँ थोड़ा बहुत चार्जेस उनको पे करना पड़ सकता है। नॉर्मल यूजर्स तो यूटिलिटी पर जो है पचास हज़ार या तो फिर फ्यूल पर टोटल लिमिट का फिफ्टी परसेंट, इस तरह से इतना स्पेंडिंग नॉर्मल यूजर्स तो करेंगे ही नहीं, जिसका असर जो है हम लोगों पर वैसे भी नहीं पड़ने वाला। जो बिजनेस ट्रांजेक्शन करते हैं उन्हीं को इस तरह से जो है इसके बारे इसका असर पड़ने वाला है और उन्हीं को कंट्रोल करने के लिए उनको इसी प्रकार के ट्रांजेक्शन को रोकने के लिए इस तरह का चार्जेस लगा दिया गया है। बाकी आपका क्या कहना है इसके बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं। इसी तरह से credit card और फाइनेंस रिलेटेड वीडियोस देखते हैं, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेगा। वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक करके भी जरूर जाएगा। मिलते हैं किसी के नए वीडियो के साथ। Thanks for watching the video.